नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में। मैं हूं आपके साथ संगीता। धर्मगुरु आचार्य प्रमोद कृष्णन आज रामनगर के पूर्व ब्लॉक प्रमुख संजय नेगी के आवास पर पहुंचे, जहां संजय नेगी और उनके समर्थकों ने आचार्य का जोरदार स्वागत किया। बता दें, कांग्रेस की वरिष्ठ नेता प्रियंका गांधी के सलाहकार रहे और वर्तमान में कांग्रेस से निष्कासित धर्मगुरु आचार्य प्रमोद कृष्णन ने कांग्रेस पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि देश में जो चुनाव हो रहा है उसमें विपक्ष के पास ना नेता है, ना नीति है और ना ही नीयत है, जिसका फायदा पूरी तरह भाजपा को मिल रहा है। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड की नहीं बल्कि पूरा देश राममय हो रहा है। जो प्रभु राम के साथ है वो पार हो जाता है और जो प्रभु राम से विमुख होता है वो डूब जाता है। साथ ही उन्होंने कहा कि कांग्रेस महात्मा गांधी के मार्ग से हटकर अब वामपंथ के मार्ग पर आगे बढ़ रही है। आज की कांग्रेस पार्टी भारत तेरे टुकड़े होंगे के नारे लगाने वाले के साथ खड़ी है और यही कांग्रेस के पतन का मुख्य कारण है। वहीं भाजपा में शामिल होने के सवाल पर उन्होंने कहा कि मैंने भाजपा को ज्वाइन नहीं किया, मैंने मोदी को ज्वाइन किया है।
सवाल कौन करेगा?
गुरुजी, आज रामनगर आप पहुंचे हैं और लोकसभा चुनाव भी है, पूरे देश में बिगुल बज चुका है, उत्तराखंड में पहले चरण में चुनाव होना है और कांग्रेस में आपकी सक्रिय भागीदारी रही है, प्रियंका गांधी के आप सलाहकार भी रहे हैं, लेकिन क्या कारण रहे कि आपको पार्टी से निष्कासित किया है?
देखिए, पहली बात यह है कि देश में कोई चुनाव नहीं है, देश मोदी के साथ है और जो भी चुनाव हो रहा है विपक्ष में ना तो नीति है, ना नेता है, ना नीयत है, जिसका फ़ायदा ऑटोमेटिकली बीजेपी को मिल रहा है। और मुझे ऐसा लगता है कि पूरे देश में, सिर्फ उत्तराखंड में ही नहीं, पूरा देश इस समय राममय हो रहा है और जो राम के साथ है वो पार हो जाता है, जो राम से विमुख होता है वो डूब जाता है।
कांग्रेस के लिए क्या कहना चाहेंगे? सत्तर साल कांग्रेस ने भी राज किया।
कांग्रेस महात्मा गांधी के रास्ते से हट के अब वामपंथ के रास्ते पे जा रही है। महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, पंडित जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और मौलाना आज़ाद की कांग्रेस जो थी वो देशभक्त कांग्रेस थी, देशभक्त कांग्रेस थी, राष्ट्रभक्त कांग्रेस थी। आज की जो कांग्रेस है ये भारत के टुकड़े होने वालों के साथ खड़ी है।
जो महात्मा गांधी की कांग्रेस थी वो रामराज्य का सपना देखती थी। आज की कांग्रेस राम से नफरत करती है। यही कांग्रेस के पतन का मुख्य कारण है।
गुरुजी, अगर बात करें कांग्रेस से, जैसे आपको निष्कासित किया और बीजेपी में आपकी नज़दीकियां देखी जा रही है, लेकिन अभी बीजेपी में आप शामिल नहीं हुए, तो क्या माना जाए?
मैंने बीजेपी को ज्वाइन नहीं किया है, लेकिन नरेंद्र मोदी जी को ज्वाइन किया है।
शुक्रवार को धर्मगुरु और कांग्रेस की वरिष्ठ नेता प्रियंका गांधी के सलाहकार रहे आचार्य प्रमोद कृष्णन पूर्व ब्लॉक प्रमुख रामनगर विकासखंड के संजय नेगी के आवास पर पहुंचे, जहां उनके समर्थकों ने उनका जोरदार स्वागत किया। तो वहीं सूक्ष्म पत्रकार वार्ता में आचार्य प्रमोद कृष्णन ने पर, कृष्णन ने कांग्रेस पर गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि आज कांग्रेस महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू की कांग्रेस नहीं रह गई। उन्होंने बताया कि पहले कांग्रेस राष्ट्रभक्त थी, लेकिन आज राष्ट्र के टुकड़े करने वाली, लोगों को तोड़ने वाली कांग्रेस बन गई। निश्चित तौर पर पतन की ओर अब कांग्रेस जा रही है। तो उन्होंने कहा कि आज पूरा देश राममय हो गया, लेकिन कांग्रेस राम विरोधी हो गई है। और उन्होंने कहा कि हालांकि अभी उन्होंने भाजपा ज्वाइन नहीं करी है, लेकिन वो नरेंद्र मोदी के साथ हैं, नरेंद्र मोदी के समर्थक हैं। और उन्होंने कहा कि आज जो लोकसभा का चुनाव 2024 का पूरे देश में होने जा रहा है, उन्होंने कहा चुनाव चुनाव नहीं है। उन्होंने कहा कांग्रेस को लेकर उन्होंने एक बड़ी बात भी कही है। उन्होंने कहा कांग्रेस के पास ना नेता है, ना नीति है, ना नियत है, जिस कारण कांग्रेस अब पतन की ओर जा रही है। और उन्होंने कहा कि निश्चित तौर पर 2024 में एक बार फिर देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भाजपा की सरकार बनेगी। उन्होंने कहा कि जो भी राम का भक्त हुआ वो तर गया और जिसने राम का विरोध किया उसका पतन निश्चित तौर पर हुआ है। तो ये बड़ी बात आज अब आचार्य प्रमोद कृष्णन ने यहाँ कही। और उन्होंने बताया कि निश्चित तौर पर कांग्रेस में उन्होंने कहा कि जिस प्रकार की नीति और नियत है उसको लेकर आज देश की जनता भी जो है पूरी तरह कांग्रेस से त्रस्त है। सत्तर साल राज करने के बाद भी आज जनता ने कांग्रेस को पूरी तरह नकार दिया। और उन्होंने कहा इसका सीधा उदाहरण है कि कांग्रेस के बड़े बड़े नेता आज नरेंद्र मोदी के भक्त हो चुके हैं। रामनगर से राजीव अग्रवाल के साथ कैमरामैन बंटी अरोड़ा, JJN News.
फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें JJN News के साथ। धन्यवाद।